हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल मसालो का जादू आज हम बनाएंगे कद्दू का राइता कद्दू का राइता बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी कद्दू एक चोथाई चमच लाल मिर्च पावडर एक चोथाई चमच हल्दी पावडर राई एक चमच जो हमने दरदरी कूट ली है नमक स्वादा अनुसार हिंग दो पिंच और दही जो मैंने आदी कटोरी से थोड़ा सा ज़ादा लिया है और इसे मैंने फेट लिया है अब हम कद्दू को कूकर में डाल कर इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और ढकन लगाकर एक सीटी लगा लेंगे कद्दू में हमने एक सीटी लगा ली है अब हम इसे मेशर की साहता से मेश कर लेंगे आप इसे ठंडा होने के बाद हाथ से भी मेश कर सकते हैं यह अभी गरम है इसलिए मैं मेशर की साहता से इसे मेश कर रही हूँ सबसे पहले हम एक कड़ाई में एक छोटी चमच इतना तेल गरम करेंगे जब तेल गरम हो जाएगा तब हम इसमें आदी चमच कूटी हुई राई डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें हीं हल्दी पावडर लाल मिर्च पावडर और नमक डाल देंगे कड़ू जो हमने मेश किया था वो डाल कर इसको अच्छी तरह से हिलाएंगे अब हम गेस की फ्लेम को लो कर देंगे और धही डाल कर इसे लगातार हिलाते रहेंगे अगर हम लगाता नहीं हिलाएंगे तो हमारा धही फट सकता है और अगर गेस की आज भी जादा रहेगी तो हमारा धही फट सकता है इसलिए हम धही डालने से पहले गेस की आज को कम कर देंगे अब हमारा धही अच्छी तरह से मिल चुका है अब हम गेस को बंद करके इसमें कूटी हुई राई जो हमने आदी बचाई थी वो इसमें डाल देंगे ये कूटी हुई कच्ची राई जो हम उपर से डालते हैं इसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है और राईता हमारा बहुत ही टेस्टी बनता है ये हमारा राईता बन चुका है अब हम इसे सर्विंग बॉल में निकाल लेंगे और धनिया पत्ती से गार्निश कर लेंगे आप भी इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिए अगर आपको यह रेसिपी पसंद आईए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहले से सस्क्राइबर है तो मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें